हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं कार्तिक महेंद्रू और टाइम आ चुका है महामुकाबले का, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। बहुत देर से हम सबको इस मैच का इंतजार था। वर्ल्ड कप में जब होता है इंडिया पाकिस्तान, माहौल अलग ही होता है और अगर वर्ल्ड कप इंडिया में हो रहा हो तो, तो सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अहमदाबाद की पिच से द Narendra Modi Stadium आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कौन से प्लेयर से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कौन सी बैटल्स पे आपको ध्यान रखना है। तो शुरू करते हैं फिर, यार देरी किस बात की है। तो स्टार्टिंग में मैं आपको बताऊंगा कि अहमदाबाद की पिच रिपोर्ट मैच से पहले क्या है, क्या एवरेज इनिंग स्कोर है, फर्स्ट इनिंग्स, सेकंड इनिंग्स, क्या कौन से टोटल्स यहां पे हाईएस्ट चेज हुए हैं, हाईएस्ट टोटल क्या है। तो स्टार्ट करूंगा कि यहां पे टोटल मैचेस, ओडीआई मैचेस खेले जा चुके हैं 29। उसमें से जिस टीम ने पहले बैटिंग करी है वो जीते हैं 16 मैच, बॉलिंग करी है जिसने पहली वो जीते हैं 13 मैच। मतलब यहां पे जब आप बैटिंग सेकंड करते हैं तो पिच स्लो ऑफकोर्स हो जाती है। स्पिनर्स को ट्रेडिशनली अहमदाबाद की पिच एड करती है, लेकिन बहुत बैटिंग फ्रेंडली है। हमने लगातार आईपीएल में भी देखा है जब गुजरात टाइटंस का होम ग्राउंड है, अच्छी बैटिंग करते हैं। तो पिच ये बैटिंग फ्रेंडली है, लेकिन स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। And as the match progresses आप देखेंगे कि पिच स्लो होती जाएगी। अगर हम फर्स्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो वो है 237, सेकंड इनिंग्स का एवरेज स्कोर है 206। यहां पे जो हाईएस्ट टोटल बनाया था वो बनाया था साउथ अफ्रीका ने इंडिया के खिलाफ, वो था 365। लेकिन जो हाईएस्ट टोटल यहां पे चेज हुआ है वो इंडिया ने करा था वेस्ट इंडीज के खिलाफ 325, पांच विकेट के नुकसान पर। हालांकि लोएस्ट टोटल यहां पे है 85, लेकिन वो जिम्बाब्वे वेस्ट इंडीज का मैच था तो हम वहां पे नहीं जाएंगे। Will expect a good match और थ्रिलर एक्सपेक्ट करेंगे बिकॉज इंडिया पाकिस्तान दोनों ही टीम्स टक्कर की हैं इस टाइम पे। अब अगर हम बात करें बैटल्स की, किन बैटल्स पे ध्यान रखना है, तो जब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान अभी हो रहा है रिसेंट मेमोरी में, तो सबसे बड़ी बैटल जो दिमाग में आती है वो है पाकिस्तान की ओपनिंग बॉलर अपने इंडिया के opening batter Rohit Sharma versus Shaheen Shah Afridi. और शाहीन शाह अफरीदी हैं लेफ्ट आर्म पेसर, तो जब लेफ्ट आर्म पेसर भागते हुए आएंगे, सीम इन करेंगे डिलीवरी को, Rohit Sharma के पैर निकलते हैं नहीं निकलते, लेकिन लोगों के दिल जरूर निकल के हाथ में आ जाते हैं बिकॉज Rohit Sharma ससेप्टेबल हैं आउट होने के, ससेप्टेबल हैं कि एलबीडब्ल्यू हो सकता है जब लेफ्ट आर्म पेसर बॉल को आगे पिच करता है और सीम इन करवाता है। तो Rohit Sharma वर्सेस शाहीन शाह अफरीदी की अगर बात करें, स्टैट्स की बात करें, तो यहां पे पांच इनिंग्स में शाहीन शाह अफरीदी और Rohit Sharma का मुकाबला हुआ है, ऑल इंटरनेशनल्स इंक्लूडेड, और दो बार शाहीन शाह अफरीदी Rohit Sharma को आउट कर चुके हैं। यहां पे पांच इनिंग्स में Rohit Sharma ने रन्स लगाए हैं 37, टोटल डिलीवरीज जो फेस करी हैं Rohit Sharma ने शाहीन शाह अफरीदी की वो है 48, तो 48 बॉल्स में 37 रन्स लगाए हैं शाहीन शाह अफरीदी के खिलाफ, लेकिन दो बार आउट भी हुए हैं। अगर बात करें Haris Rauf versus Virat Kohli, because Haris Rauf का भी एक जो बैटल होने वाला है इंडियन बैटर्स के साथ वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होने वाला है। तो हारिस रऊफ ने भी चार इनिंग्स में Rohit Sharma को दो बार आउट करा है। 20 डिलीवरीज फेस करी है Rohit Sharma ने हारिस रऊफ की, और 20 रन ही लगाए हैं, तो 100 का स्ट्राइक रेट है, लेकिन दो बार हारिस रऊफ भी आउट कर चुके हैं। लेकिन हारिस रऊफ तक अगर Rohit Sharma सेट हो गए, हमने देख लिया अफगानिस्तान के खिलाफ कि जब Rohit Sharma सेट हो जाते हैं तो किस दर्जे के बैटर बन जाते हैं Rohit Sharma, तो डरने की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर शाहीन शाह अफरीदी का फेज निकाल दिया Rohit Sharma ने तो पाकिस्तान अपनी खैर मनाए। दूसरा नाम जो दिमाग में आता है वो ऑब्वियसली यार Virat Kohli आता है दिमाग नाम में, और Virat Kohli वर्सेस हारिस रऊफ 2022 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद ये जो बैटल है ये अलग प्रोपोर्शंस पे पहुंच चुकी है, बिकॉज वो दो छक्के जो Virat Kohli ने हारिस रऊफ को लगाए थे वो इतिहास में गढ़ चुके हैं, ऐतिहासिक छक्के हो चुके हैं। और जब जब अब हारिस रऊफ Virat Kohli का सामना होगा, वो दो छक्के आप ब्रॉडकास्ट टीवी पे देख रहे हो या ऑनलाइन कहीं भी देख रहे हो, वो बार बार रिप्ले ज़रूर किए जाएंगे। लेकिन एक बात आपको बता देता हूं कि हारिस रऊफ ने आज तक पांच इनिंग्स में सामना किया है Virat Kohli का, लेकिन एक बार भी Virat Kohli की विकेट नहीं ली अभी तक, तो Virat Kohli हावी रहे हैं हारिस रऊफ के ऊपर। लेकिन अगर बात करें शाहीन शाह अफरीदी वर्सेस Virat Kohli, तो शाहीन शाह अफरीदी ने Virat Kohli को जरूर चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। तो अगर इंडिया को यहां पे अपना पलड़ा भारी करना है तो Rohit Sharma को शाहीन शाह अफरीदी का फेज निकालना होगा और सिमिलरली Virat Kohli को भी थोड़ा रुक के खेलना होगा। लेकिन अगर Virat Kohli भी सेट हो गए तो चाहे शाहीन शाह अफरीदी हो, चाहे हारिस रऊफ हो, चाहे नसीम शाह इंजरी से वापस आ जाएं, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, बिकॉज जब ये दोनों बैटर सेट हो जाते हैं तो बड़ी से बड़ी टीम्स अपने घुटने बहुत जल्दी टेक देती है। लेकिन अगर इंडिया को और बड़े टोटल की तरफ जाना है या बड़ा टोटल चेस करना है तो श्रेयस अय्यर और केएल राहुल को भी फॉर्म दिखानी होगी। अभी तक अच्छी फॉर्म दिखाई है, लेकिन उस फॉर्म को बरकरार रखना होगा। लेकिन एक एक्स फैक्टर जो मुझे लगता है शायद प्रूव हो सकता है वो है Ishan Kishan, because Ishan Kishan Asia cup की गेम से बहुत कॉन्फिडेंस लेके आएंगे पाकिस्तान के खिलाफ। Rohit Sharma ने तो अफगानिस्तान के खिलाफ परफॉर्म कर दिया है, बारी है अब ईशान किशन की परफॉर्म करने की, और अगर ईशान किशन इस मैच में परफॉर्म करते हैं तो ईशान किशन का heading into the World Cup even further confidence बढ़ जाएगा। शुभमन गिल खेलेंगे नहीं खेलेंगे अभी भी डाउट है, अगर खेलते हैं तो of course he will come back into the playing 11, लेकिन अगर ईशान किशन खेलते हैं उनको एशिया कप की गेम से कॉन्फिडेंस यहां पे बहुत मिलने वाला है। अगर पाकिस्तान के बैटर्स की बात करें तो Babar Azam सबसे ऑब्वियसली सबसे पहले दिमाग में नाम Babar Azam का आता है, और Babar Azam का रिकॉर्ड इंडिया के खिलाफ कुछ बहुत अच्छा भी नहीं है लेकिन बहुत खराब भी नहीं है। Babar Azam के स्टैंडर्ड से नीदरलैंड जिम्बाब्वे के खिलाफ से सही है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर 11 मैच Babar Azam ने खेले इंडिया के खिलाफ, लगाए हैं 260 रन, एवरेज है 28 की, 50 सिर्फ और सिर्फ एक 50 है, तो ज्यादा कुछ परफॉर्मेंस करा नहीं है, लेकिन वर्ल्ड कप जैसा बड़ा स्टेज है तो परफॉर्म करना जरूर चाहेंगे Babar Azam. लेकिन यहां पे Babar Azam से भी बड़ा एक बल्लेबाज है जिस पे फोकस रहेगा और वो है मोहम्मद रिजवान, बिकॉज मोहम्मद रिजवान ने जबरदस्त फॉर्म दिखाई है श्रीलंका के खिलाफ। मोहम्मद रिजवान का अगर रिकॉर्ड देखें इंडिया के खिलाफ 6 मैच हैं, 199 रन है, एवरेज पे ध्यान दें तो 50 के क्लोज है, अप्रॉक्सीमेटली 50 है, और स्ट्राइक रेट पर नजर, नजर डालेंगे तो 120 का स्ट्राइक रेट भी है। फिफ्टीज दो हैं छह मैचेस में, ठीक है, अच्छा है और मोहम्मद रिजवान फॉर्म में भी हैं, तो मोहम्मद रिजवान Babar Azam पे फोकस रहेगा। उनकी बैटल अश्विन के साथ, कुलदीप यादव के अगेंस्ट, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, तो ये सब चीजें, ये सब बैटल्स, ये सब प्लेयर्स फोकस में रहेंगे जब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान होगा चौदह अक्टूबर को।